Hello, Namaste, Welcome to Math Addiction यो वीडियो मामें डिस्कस गरने सहूं Profit and Loss अत्वा नाखा रा नुकसान संग संबंधि 10 रुडा important multiple choice questions रू यो वीडियो अपकमिंग राष्ट्य बानिजे बैंक रा नेपाल राष्ट्य बैंक को लेबल 4 को प्री टेस्ट एक्जाम को लाग इसले सला एंड सो महिरनो वाला विडाओ वास्टिंग मस्टाइम लेज गेट स्टाइट ओके क्विचिन नम्बर वन सा यो टाइप को राष्ट्य येदी कुने बस्तु रू 1320 मा बिक्री गरदा 10 प्रतिशत नाफा उन्सा बने सो बस्तु को कोस्ट प्राइज कती होला सो यानिरा हमलाई सेलिंग प्राइज दीएगु सा 1320, 1320 मा हमले त्यो सामान बिक्री गर्यों रब बिक्री गरदा हेरी हमलाई नाफा को परसेंटेज जो छत्यो दीएगु सा 10 प्रतिशत तेसो बहे CP कती होन्सा योस होदी राच अब येवाला क्वेशनला हमें 20 तरिगा वड़ साल्व करना सक्साँ असमत दे सबसे पहिलो मैथाड हुन्सा फॉर्मुला लगाऊनी CP निगालना को लागी तपाई फॉर्मुला यूस गरना सक्नुन्सा SP इंटु 100 डिवाइद बाई 100 प्लस प्रोफिट परसेंट येदी हमलाई प्रोफिट परसेंट दीएकु समने प्लस गरनी सो वैल्यू राखनुन्सा तेरो से 20 मल्टिप्लाई बाई 100 डिवाइद बाई 100 प्लस नाफा को प्रतिशत केवल 10 लेकन पर्यों सो तेरो से 20 इंटु 100 डिवाइद बाई एक से 10 हुन्सा 00 कैंसल गरनी 11 ले तेरो से 20 लाइक आरदा एक से 20 पोटक एक से 20 इंटु 10 करती नी होगने 12 100 रुपिया तपाई को एंसर आउसा मतलब आप्शन ए एसको राइट एंसर हुना जान्सा ठीक सा यो बाई आम्रों पहिलो तरीका सेकेंड मैथड इस तो टाइप को रहेकु सा तपाईले एर नियो की नाफा को थी बाई रासा है ना यो गुरा इंपोर्टेंट हुनसा इसको मीनिंग क्यों यो जो डिनॉम्नेटर सा तलवाला भाग एसले बुझा हुनसा 11 रुपया सो हम्रों अनुसार 11 रुपया सिलिंग प्राइज हु तरह क्वेशिन अनुसार तरह 1320 हो सो हमले 11 वड का पुगनूसा 1320 सम्मा पुगनूसा अब 11 वड 1320 पुगनूसा वने अब लास्ट मेंटर साह को सतो हम्रों अंसर अप्शन को यूस गरने यानि रजो तबाला प्रोफिट परसेंटेज दीएको सा तबाइक के गरनूसा वन्दारी जती बनी A, B, C, D, 4 ओड़ा आंसर ओप्षन तपाई देख देख देवनुँँँँजा त्यों सपपई वनेगो कोश प्राइज हो सो कोश प्राइज मा नाथा को परसेंटेज थाप दिने हो वने सेलिंग प्राइज आउनुँपोरियो सो तपाई के गरने हुँँजा यानिरा आंसर ओप्षन बट 10 परसेंटेज निकालने जस्ताई पहिलो ओप्षन हो बारसे येदी बारसे को हमले 10 परसेंटेज निकाल दिने हो वने 12 साइको 10 परसेंटेज निकाल नियो वनी XA20 आउच यो XA20 लाई 12 साइमा जोडने यो हो CP यो XA20 वनी को प्रफिट हो यदी यो दुड़ालाई जोडे रत पाईको 1320 वनी रास वनी ये इनी राइट एंसर होंच 12 साइमा एक साइबीस जोडने यो वनी 1320 ने आउच अब यानी रत ए नंबर मैं 12 साइबीस दिये गुवनाले हमले और लाई चेक पनी गरनू परे न तब लाई और लाई चेक गरररा हेडना सकनोंच वसरी जस्ते माननों 11 साइ कीना एसको एंसर बहाए न 11 साइको 10 परसेंटेज निकालना हेरी 110 एंसर होंच अब एक से 10 लाई 11 साइमा जोडने होगनी डेफिनेटली 1320 बिस्त बंदेन होला है जस्ते माननों 11 साइको एंसर बंदेज न तब लाई चेक पनी आपनी आप्षन को यूजगरर रथा पाऊना सक्सां की कुनचाई सको सीपी होंच ठीक फिक क्वेशिन नमबर टू येदी 5 बस्तू गो बिक्री मुल्ले बनना ले सेलिंग प्राइस बराबर 3 बस्तू गो क्रय मुल्ले बनना ले कौस प्राइस सो बने नाफा अथवा नोकसान को प्रतिशत कती होला इवामले निकलने ठीक अब यह वाला question solve गरना गोलाएगी धेरे shortcut सरू तपाइले सिखनू पर दना तपाइले जे याने रो language दीए गुछा तेसको आधार्मा यहवडा equation बनाऊने हो यहां के लेखे गुछ पाँस बस्तु को बिक्री मुल्ले स्वामी यहला है लेख सों 5SB बिक्री मुल्ले बनना ले सेलिंग प्राइस पाँस बस्तु को सेलिंग प्राइस बराबर तीन बस्तु को क्रय मुल्ले स्व तीन सीबी जती रुपया मत पाईले तीन बस्तु किननु तेत्तिन रुपया मत अब पांच बस्तु बेजनु बास सो आमे किनी राज हुं कम बेची राज हुं बड़ी सेम प्राइज मा एसको मतलब पक्के पनी के हुनजा आमला है लौस हुनजा घाटा बहुए हों तरही तेसले ओप्षन ए रॉप्षन बी तरह इसको राय टैंसर सो यह निरस है अमले युँ सीपी ला या निरोल लोगयों सो यह उंजा स्पी बाई सीपी इक्वल्स टू यो पांच ला एता लोगने हो बने तीन बाई पांच एसको मीनिंग बोयो सीपी यदी पांच हो बने सेलिंग प्राइस को तीन हो सो कॉस्ट प्राइज बोड़ी सह यहाँ वड़ अरुनुस था cost price, selling price बंदा body सभनी यहीने घाटाको अबस रहाँँज़ यहाँ अब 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 तबाएले loss निकालने हो loss निकालने तरीकाँँज़ CP-SP so 5 रुपया हैमा किनननू भाँच 3 रुपया हमाँ बेची रहाँच सो 5-3 अथवा 2 बस्तु बराबर को हामलाए लोस भाई रास याने रा ठीक अब एसको तबाईले पर्सेंटेज निकाल दिन्यों सो लोस पर्सेंटेज निकालने तरीक अगे होंसा माथी लोस लेखने तौल सीपी लेखने सीपी बने को था 5 हो और इंटो 100 गर दिन्योंसा रात भाईको एंसर 40 पर्सेंटेज आया आलसा येदा सो option D is the right answer 40 पर्सेंट लॉस ओके सेम एसता एक्वेशन नमबर 3 पनी सा येदी 10 बस्तूगो क्राय मुल्ले सो आम लेला कसर लेखने 10 CP लेखनू पर्यों किनो वने क्राय मुल्ले मने कुसा बराबर 9 बस्तूगो भिक्री मुल्ले सो 9 SP लेखनू पर्यों अब यहाँ वड़ा तबाई CP लेखनू पर्यों अब यहाँ वड़ा तबाई CP लेखनू निकाले आलनू सो आमी SP लाए तोलो लोग दिन्सों येदा यो 10 लाए लाए यालसों सो माथिल लेखनूंचा 1 तोलो लेखनूंचा CP CP लने को 9 होई बिरसे रहा 10 लाए दिन वाला CP माथिल वाला 9 इन्टू 100 अब 1 बाई 9 बने को साई 11 1 बाई 9 उन्चा पर्सेंटेज मा आई तो ये येसको राइट आंसर होँंचा 100 लाए 9 ले भाग करदा ये थी आंसरा हुज सान उन्चा 5 प्रतिशत नाफा कमाऊनोंगो लागी 100 बस्तुलाई कोती मा बेशनू परला एक्दम सरल कोईशन रहेगो साई तो येवडा बस्तुलाई 72 रूपीज मा हमले बेची सक्यों 10 परसेंटेज नक्सान पनी बाई तो 10 परसेंटेज लॉस को मिनिंग यो 10 परसेंट 90 परसेंट अफ कॉश्ण पराइस परसेंट को मिनिंग बहें तब आंगों सरी नक्सान प्रतिशत कोईटेज को इस पाँजे ने प्रतिश लॉस को शरी भाला बेचा धरां बेचा थेगो जाबा लास बंजा तेस्टी रहां 100 वड मा भाला मााइनस गर नियो जाहा अब योवाला कोसर निकालना सक्स téhezeem सबसें पहिला एक से पह्ने पह्ने जसको व Debatलय निकालनू शत्यो पहिला लिखने डिवाइड बाई जसको वैल्यू दियेगो ज़त यो तौल लेगने सो 90 वैल्यू दियेगो ज़त आए ना सो एकसे पास बाई 90 अनी इन्टू यो आमलाई दियेगो सेलिंग प्राईज 72 एसरी गर दिना उन्च अबने तबाईगो एंसर आयाल सा सो अठारले काडने अठारले पास पड़क अठारले चार पड़क पास ले एकसे पास हाय काड़दा एककाइस पड़क एककाइस गुणा सार हुँँचा चावरासी सो 84 रुपीज एसको नाया सेलिंग प्राईज हुँचा ओप्शन D is the right answer ऐधर Q5. एवडा बस्तू लाए 10 प्रतिशत नोकसान मा बिक्री गरियो एदी रू 9 मा बड़ी बिक्री गरेगो भए साडे 12 प्रतिशत नाफा हुँँचेओ तेसो बस्तू को क्रय मुल्ले CP पत्ताल लगाँँचेओ सो सिच्वेशन कस्तो सबंदारी मनुसी यो CPU सुरुमा तपाईले 10 प्रतिशत लास मा एचलाई बेची सखनु भाँचा 10 प्रतिशत लास येरी तपाईले 9 रुप्या बड़ी मा बेचेगो भए तपाईला साडे 12 प्रतिशत नाफा हुँचेओ साडे 12 प्रतिशत ने लेखेगो यो 12.5 पर्सेंटेज बने रबुजदा हुँचा 12.5 पर्सेंटेज प्रॉफिट हुँचेओ नौ रुपीज बड़ी मा बेचेगो भए तेस बड़ी कॉश्च प्राईस कोती रहे को वाला यो आमले निखलनी सो कईली हुँचेओ इस्तो टाईप को विशन आवने तपाईले की गरन्दू पर्सा यो 10 पर्सेंटेज जो लोस को सा रो यो 12.5 पर्सेंटेज जो प्रॉफेट को सा इनी और तो ऑपोजेट डाईरेक्शन मा सान सो अपोजेट डाइरेक्शन मा सबनी तपहले यहाँ देगे यहाँ समगो गैप एर नियो रो गैप निकाल दारी यो दुटा जोड़ीन जा इता 10 रा साड़े बार जोड़ीन जा वैल्यो आमले निकाल न सोके वनी तेई उत्तर हुँँच सो शाड़े बाइस बर आबर ना हुँँच अब साड़े बाइस सुन्न मात और के लागे राज तेसब़े तपह यहाँ थोड़ा राम्रो बनाए दिनुँच अमले दुटे साइड मा दुईले गुणा गर दिने हो वने यो 45 परसेंट उन्जा अब थोड़ा डंग को बाइस साड़े 22 को डबल कदि उन्जा 45 नौको बने डबल करनू परला 18 तो 45 परसेंट को वैल्यो अठार हुँच अमने 100 परसेंट को कदि उन्जा पहला तबाँ 1 परसेंट को निकाले अलनूस अब अतवाई 100% को निकाले अलनूस अठार बाई 45 इन्टू 100 गरेर 9 ले काटने 9 ले 2 पटक, 9 ले 5 पटक, 5 ले 100 ला काटने 20 पटक 20 गुणा दोई गर दिनोंस अबने 46 तबाई को कौश्ट प्राइज रहेस सो अप्शन A is the right answer है सो कईली मनी एस्तो टाइप को क्वेशन आया बनी यो स्रुमा गैप निकालनू अलनू अला ये दी दूटे opposite direction मा सा येवडा तपाईला लॉस दीएकु सा येवडा प्रोफिट दीएकु सा हमेशा तपाई add गरनू अला जोडनू अला र यो क्ये का कारण ले भई रास यान इटा difference दीएकु सा जस्ताई 9 रुपया बडी मा बेशे पसी एती नापा हुन्दियो वो ये इस तो बन्नू परेकु सा येदी 1.5 रुपया बडी मा बेशे गुबए या 100 रुपया बडी मा बेशेगो बए त्यो बडी भन्नू ने की हुन्चा आमरो difference उन्च या gap उन्चा इता यो सपपई चीज मिले गुचा वने तबाई ये वाला method यूजगरे र एकदम easily एसको आसर निकालना सक्वनुचा ठीक Quesion No.6 येवड़ा बस्तुलाई कुणे निसित मुल्या मा बेशेर येवड़ा बेक्तिले 20% नाफा कमाऊँज़ येदी उसले 100 बस्तुलाई दोब्बर मुल्या मा बेचेगो बए उसले कती प्रतिशत नाफा हुन्दियो एकदम सिंपल कोईशन जाए ना कुणे येवड़ा बेक्तिले कुणे येवड़ा आर्टिकल लाई येवड़ा सटेन रेट मा या एमांट मा बेशेगो वहला उसले 20% प्रॉफिट बए आलेव येवड़ी उसले double price मा बेशेगो गोए उसले कोथी प्रॉफिट नाफा हुन्दियो येवड़ा आमले निकलने सो सप्पई खेल यानिरो 20% इसको स 20% इसके हो खास मा यानिरो 20% इस प्रॉफिट होए न यालेवड उस नाफा हुने रो अब यो 20% प्रॉफिट लाए तबाए फ्रैक्शन मा भिन्नको रूप मा लेखनोंच 20% बनेगो कोथी हुन्च एक बाई पास हुन्च बीस बाई सय गर निकालनो अला यो एक बाई पास को मीनिंग क्यों यदि कश प्रॉपिया हो तोल वाला इससा कश प्राइज कश प्राह प्राइस यानि यो सो बस्तुलाई ढब्बर मुल्य मा सकिँ भए सो सेलिंग प्राइस 6 रॉपिया ना भए र 12 रॉपियाँ हो भए नाफ आगो परसेंट कोती होंद्यों अब कोस्ट प्राइस था चेंज होते हैं अब कोस्ट प्राइस लाइ 10 लेगन थोड़ी मिल जात सेलिंग प्राइस पूर डबल गरेगो कोस्ट प्राइस था 5 नेच तेसवा यो दुड़ा बीज को डिफरेंस हेरनु पाँस रुप्यामा की नेक वुच्छिज 12 रुप्यामा ő साथ रुपया नाफ बगय में साथ रुपया बगयो बावड़ पाँस गटाए ब सी साथ यो साथ रुपयागो प्रोफिट परसेंटेेज निकालनी सो मार्थे लेगने 7 तॉललेगन उनच cp पाँच इन्टु हंडेड गर दिन होंच सो पाँच ले सोयलाइक आड़ने 20 पटक्ट 20 गुणा साथ 140 प्रतिशत नाफा होंच option B is the right answer question number 7 कुने बस्तु को अंकित मुल्ले रू 975 छ रतेसलाई रू 897 मा बिकरी गरिंच बनी चूट को प्रतिशत कती होला सो आमला याने रडिस्काउंट परसेंट सोधी राज सुरुमा आमले चूट निगालने हो चूट निगालने तरीक आउंच माँच प्राइज अंकित मुल्ले वड़ सेलिंग प्राइज गटाउनी सो 975 माँच प्राइज हो अंकित मुल्ले हो तेस वड़ आमले 897 रुपया गटाई दिने हो गटाउनी 900 वड़ 897 गटे हो तीन रुपया तीन रुपया माँच प्राइज जथ अपने होने 58 रुपया चूट बोयो अब इसको परसेंटेज निकालने सो डिसकाउंट परसेंट पराबर माठी लेगनुँँँँँच डिसकाउंट तोला हमेशा माँच प्राइज लेगनुपर सा माँच प्राइज होनेगो 975 हो अनी मल्टिप्लाइबाई 100 गर दिने अब थोड़ा महनत यानिर आमले काटन गोलाई गरनुपर्यो सो 25 ले शुरू गरों 25 गुणा 35 परसेंट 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 राइज हो सो अप्षन डी इस द राइट अन्सर वाइद वेशन नमबर एट येदी कुने बस्तू को क्रय मुल्ले तेसको अंकित मुल्ले को 5,9 छा रा नाफाको प्रतिशत 20 प्रतिशत छा वने छूटको प्रतिशत ग्याद गरनुऊस एकदम राम्र प्रशन रहेगुचा सो या निर्गे बुनसर मुन्दारी जो क्रय मुल्ले त्यो क्रय मुल्ले बने उकति यो 5,9 हो 5,9 कसको अंकित मुल्ले अथवा मार्क प्राइस को अब या वड़ा आमी CP रो मार्क प्राइस को रेशियो नी कलना सक्सां यो मार्क प्राइस लाए यता भाग मल्याउनुवला यो बने उकति हुँँच 5,9 नहींच 5,9 सो यसला ये दि आमले टेबल को फॉर्म मल्ले हो अने यसको मीनिंगो कौस प्राइस 5 हो और मार्क प्राइस बहुआ हो तियो मार्क प्राइस 9 रुपया हो अब या नहींच 10 प्राइस लाँ 7,9 प्राइज पांस रुपया हो बने, सेलिंग प्राइज कती हुँँजा, अमरो सेलिंग प्राइज 5 प्लस एक छा रुपया हुँजा, अब याने र एरन्द सकनोंजा, यो माथिको टेबल र तलोको टेबल मा, सीपी र सीपी ता सेम जा, गुड न्यूस अई न, 5-5 मिले आले ह तेसबाइ तबाइ अब यरन्द सकी, माग प्राइज 9 रुपया हो बने, सेलिंग प्राइज कती हो 6 रुपया हो, यो दुड़ा 20 को अंतरला बंचन डिसकाउंट, डिसकाउंट बनेको 3 रुपया, 9 वर्ड चाउ गटाई दिनुज 3 ये 3 को आमले परसेंटेज निकालने हो, सो डिसकाउंट परसेंट निकालने तरिकाउंच, माथी लेकने छूट 3, तला लेकने माग प्राइज 9, मुल्टिप्लाइ गर दिनुज 100, 3 ले 9,8 रुपया, 100 बाइ 3 को मतलब 33, 1 बाइ 3 प्रतिशत तबाइको डिसकाउंट परसेंट होंच, सो अप्शन D इस तराइड अंस परसेंट निकाल देऊंच, अब पहिलो कंडिशन देई उनच, CP रा माग प्राइज को रेशियो देई, CP रा माग प्राइज को रेशियो 15 रुपया नो हो, यो तर चेंज बाएन, सेकेंड मा अरनुस याने रा नाफागो परसेंटेज 10 परसेंटेज दिये गोवाए, 10 परस अब यो बनी आलतेओ, 25 जा 10, अणी 29 जा 18, एसको मतलब CP राइज आलतेओ, 10 माग प्राइज हो, अब तपा येरन सकनोंच, 18 माग प्राइज हो, 11 सेलिंग प्राइज हो, सो कती छूट बाएज, 7 छूट बाएज, एसको पर रेट निकालनू परियो, डिस्काउंट परसेंट निकालनू परियो बनी, माथी 7 लेगने, तला 18 लेगनू परशा, अब आमती, अनी इन्टु स्वय गर देगो बाए, तबाएको आंसर आयालतेओ, डिस्काउंट परसेंटेज, हैता, ये जरी आमली निकालनू परियो परियो, वेशिन नमबर 9, एवडा गहर, X याने रहा, आमलाई, डिस्काउंट को रेट दियेगो सा, रत्यसको सास सारे, याने रहा, कोथी माँ बेचियो, सेडिंग प्राइस पन दियेगो सा, आमले माँ प्राइस निकालनू ने हो, सो माँ प्राइस निकालन लगो लागी यो फॉर्मला होंच, SP इन्टु 100, डिवा बाइ 100-discount percent मने गो X, so 100Y divided by 100-X, यो तबाइगो साही जबाबो कहा निराशा हो, यो option C मा यह राइट एंसर होंच होंच होंच, ओके यो वीडियो को last question, question number 10, कुने बस्तुलाइ तसको अंकित मुल्ले को द्वी तिहाई मा बिकरी करदा, 10% ये नोकसान होंच, बने, अंकित मुल्ये मैं बेजदा कोथी प्रतिशत नाफा होंच सो यो question को meaning येदी selling price mark price को 2 by 3 हो वणिये loss वनिये 10% होंच येदी selling price रा mark price दुरेटे बराबर पोहिदियो वणिये कोथी percentage नाफा होंच profit होंच तिमे को हमले निकालने सो दुरेटा अलग-अलग cases उन पहिलो केस मा यस्तो स सेलिंग प्राइस वन्यों को कोथी 2 by 3 दुईती हाई कोसको मार्क प्राइस को ठीक अब यहाँड़ा आमडे SP रए MP गो रेशयो निगाल दीनियो SP रए MP गो रेशयो 2 by 3 यहाँ यहाँ आमले टेबल को फॉर्म मा लेखने हो ने तबाइसरी बुझन उसकी पहिला MP लेखने हो अई माघ प्राइज 3 रुपीज सह, वनी, सेलिंग प्राइज को अधियो 2 रुपीज सह, माघ प्राइज 3 सह, सेलिंग Price 2 सह, अब आमाग यानिर, लोज को परसेंटेज 10 दियेगो सह, 10 परसेंटेज लोज, इसको भिनन, fractional value हुँँज़, 1 by 10, अब इस वटर table बनाओ दाहरी, यो denominator हमेशा CP हुँँज़, CP बनेगो 10 हो, अनि यो माथिको 1 रुपया साई, लौस हुँज़, तेस वे selling price तपाय उगाती हुँज़, 10 वटर, once fraction गरनेगो 9 रुपीज हुँज़, इसलाम वेली ये निर ल इकेल बनाओ न गुलागी, आम यो फास्ट वाला relation लाई, इंटू साडे चार गरी राजू, साडे चार गर्दाहरी, साडे साडे सार इंटू 2 नौह उन चाईथ, साडे चार इंटू 3 गर्दाहरी, साडे 13 बयो, अनि साडे चार इंटू 2 गर्दीनियो, वने 9 बयो, तानि यहो 9 रुए 9 के बोड़ु सेम बबब अब फाईनल एक्वेशनली रिके बबंच, यी तो पाईब को सेलिंग प्राइज रमक प्राइज नियो मतलब, जती इसको मात प्राइज हो जो तेतीनी सेलिंग प्राइज बनाइदीनी हो बने कोती परसेंटेज नाखांच सो इसको सराल भासामा और्थ यो भयोगी येरी तवाइले साड़े तेरा रुपया मा बिक्री गर दिनु भयोगी कोती पर्सेंटेज नाफा होंच सो अब तवाइले साड़े तेरा लाई यो जो 13.5 चा यो 13.5 लाई SP पनी माननने हो र CP तामिसंग 10 रुपी चा दैच सो 10 रुपया cost price, साड़े सेरा रुपया سेलिंग price तेस बए नाफा कती हुँँँच? नाफा साड़े 3 रुपया हुँँच अब येसको % निकाल्दीन यो, तो % निकाल डाई साड़े 3 डिवाइड बाई cost price 10, multiply by 100 गर दिन bulbs owने एसको उत्तर 35 प्रतिशत आयाल स, 004 ने र गुणा गरती ने, so option C is the right answer, एसरे हमले गरने, ठीक काई निरपनत पाला है, डाउट बहे हमनी, वीडियो रिवाइन गरर हेरनो अला, अब एक च्रोडी हेररा बुजे ना बनने याई ना, एक च्रोडी एरे बसत पाला है समझ मा आलसा, किना आमले 4.5 ले मल्टिप्लाइ गर्यों, किना बने दुएटे केस मा सेलिंग प्राइस यवड़े बसत हुगो, तेसले यो दुड़े सेम उनु गर्ने उन्चा, अब यानिर दुए याँ नो बहे रासा, याँ नो बहे रासा, कुरागानी मिले ना, सो दुए लाई 9 बनाउन गुलागी, अब 4.5 ले मल्टिप्लाइ गर्ननु पर्यों, सो 4.5 ले मल्टिप्लाइ गर्दा यो 9 उन्च, यो 3.5 उन्च, सो SP राए SP सेम बही सेगी बुछी, अब आमले comparison करना मिले, second case लिगे बुछ, ये रितबाईगो selling price पर आबर mark price भागो बहागो, कोथी पर्षेंट नाफा हुन्दिव, मतलब आमले 3.5 रुपया मों basic बहागो, कोथी पर्षेंट नाफा अई, एसने हामले logic लगायर, solve गर्ने हो, सक्क्यो अई तैसाब ओके, यो वीडियो मा इतीनी, होप एसमा एक्स्प्लेण गरेको, सपपाई कंसेप्ट और लाजिक तपले रमरसंगा भुजनु भायगो अला, येदी यो वीडियो मन परेको, समने लाइक राशेर पक्के बेनी गरनूस, र मेरो YouTube चैनल, Math Addiction लाए, सब्स्राइब गरनना न नेक्स लुझनौ।